अस्सलाम वालेकुम dear friends, let's start today's recipe vlog. तो आज मामा बना रही हैं कीमा करी। तो इसके लिए सबसे पहले मामा ने लिया है हाफ़ के जी मटन का कीमा। इसको अच्छे से वॉश करके कुकर में रख लिया है और ये मसाले में लिया है मामा ने eight to nine garlic, ten to twelve green chillies, two medium size tomato, three medium size onions और जिंजर। इन सब का पेस्ट बना लेंगे, कीमे में ऐड कर देंगे। ऐड करेंगे अब मस्टर्ड ऑयल, फिर ऐड करेंगे one teaspoon turmeric powder, one teaspoon red chilli powder, one teaspoon cumin powder, one teaspoon black pepper powder, one teaspoon coriander powder, थोड़ा सा गरम मसाला। इन सबको अच्छे से मिक्स करके, हाँ सॉल्ट भी वन टीस्पून ऐड करके अच्छे से मिक्स करके हम इसे फ्लेम पे रख देंगे, मीडियम फ्लेम पे। ये है सिर्फ बेसन और पानी, इसको अच्छे से घोल लिया है मम्मा ने। उस टाइम मैं उसको शूट नहीं कर पाई, उसमें कुछ भी नहीं है, सिर्फ बेसन और पानी है। और ये है टर्मरिक पाउडर और पानी, इसको अच्छे से मिक्स करके इसमें हम मिक्स कर देंगे और इस तरीके से अच्छे से मिक्स करके हम इसको रख देंगे फ्लेम पे, मीडियम फ्लेम पे, और लगातार इसको चलाते रहना, चलाते रहना है। अदरवाइज़ इसमें ना, अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि क्या बन जाता है। ये ये जो गुठलियाँ टाइप आप देख रहे हैं ये बन जाता है। इससे करी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। तो हमें बिना हाथ अपना रोके बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे अपना हाथ कंटिन्यूसली चलाते रहना है जब तक कि ये थिक सा ना हो जाए। फ्लेम को हाई नहीं करना है, अपने हाथ को भी नहीं रोकना है। तो इस तरीके से चलाते रहना है। और यहाँ पे मम्मा ने चेक किया, ये 15 मिनट्स बाद इतना थिक हो पाया था मीडियम फ्लेम पे। तो सॉल्ट कम था तो मम्मा ने इसमें सॉल्ट ऐड किया। According to your taste you can add it after 15 to 10 minutes. और ये विद इन 15 मिनट्स हमारा कीमा जो है बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुका था। तो अब अपने कीमे को अपनी इस करी में मिक्स कर देंगे अच्छे से, बिल्कुल इस तरीके से। हाँ जी, तो विद इन ट्वेंटी फाइव मिनट्स में हमारी कीमा करी हो गई है तैयार। तो ये लिया है मामा ने तड़के के लिए मस्टर्ड ऑयल, इसमें लिया है हाफ टी स्पून मेथी, इसको वन मिनट के लिए सौते करेंगे। ये टू रेड चिलीज़ है जिसको बीच से तोड़ लिया है, इसको वन मिनट्स के लिए सौते करेंगे और अपनी कीमा करी पे तड़का लगा देंगे। तो अब हमारा कीमा करी बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। ये चावल के साथ यानी राइस के साथ बहुत मज़े का लगता है, आप इसको ज़रूर ट्राई करना। I am sure आपको ये रेसिपी बहुत अच्छी लगी। अच्छी लगी तो मेरे चैनल सब्सक्राइब करें, व्लॉग अच्छा लगे तो उसे लाइक एंड शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए take good care of yourself. अल्लाह हाफिज़।